So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे yes bank के बारे में और रिजल्ट्स के पहले एक बैड न्यूज़ हम कह सकते हैं, बैड न्यूज़ आई है। और गाइस क्या होगा आपको देखना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप एक शेयर होल्डर हो yes bank के तो बिल्कुल ये वीडियो आपके लिए होने वाला है। और गाइस यहाँ पर yes bank में काफ़ी बड़ा स्टेटमेंट हमें देखने को मिल रहा है रिजल्ट्स के पहले। तो गाइस हाँ, आज रिजल्ट्स है और देखना होगा रिजल्ट्स क्या आते हैं, बट पहले इसमें क्या हो सकता है, कैसे हो सकता है वो देखना होगा। और एक देखा जाए तो एक क्रूशियल लेवल पे yes bank ट्रेड कर रहा है और अभी भी उस लेवल तक ये पहुँचा है या नहीं तो देखना होगा। बट गाइस एक बात मैं कह सकता हूँ, उस लेवल को अगर ये ब्रेक डाउन करता है तो काफ़ी बड़ी गिरावट yes bank में पॉसिबल है। तो yes bank में काफ़ी कुछ बातें आज होने वाली है। और गाइस वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अगर आप इंट्राडे ट्रेडर हो और आपको अगर हो रहा है लॉस तो हमारे कॉल्स को एक बार ट्राई करके देख लो। टेलीग्राम पर मैं कॉल्स देता हूँ, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ गाइस। तो बढ़ते हैं आगे। तो गाइस यहाँ पर अगर मैं पढ़ूँ तो yes bank quarter three results today, आज इसके रिजल्ट्स है। एनालिस्ट सी लॉस, तो बिल्कुल जो एनालिसिस है, जो यहाँ पर जो बड़े-बड़े एनालिसिस्ट हैं उनकी ओर से यहाँ पर उन्हें लॉस दिख रहा है। और देखा जाए तो जो इसका एन आई आई में प्लग अप 35%, तो बिल्कुल यहाँ पर जो इसका नेट इंटरेस्ट जिसे हम कहते हैं वो बढ़ सकता है, यहाँ पर कहा जा रहा है जो यहाँ पर एनालिसिस करते हैं उनकी ओर से। और देखा जाएगा इस न्यू दिल्ली, यहाँ पर yes bank whose shares have been trading in a range for the last one month is scheduled to report its December quarter earning later in the day. तो आज दिन के आखिर में यहाँ पर अपनी, अ, जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स हैं वो यहाँ पर होने वाले हैं। और नेट इंटरेस्ट इनकम में fall as the base quarter had a positive impact on of recovery income. तो कहीं ना कहीं यहाँ पर उनकी ओर से अनुमान लगाया जा रहा था कि यहाँ पर जो पॉजिटिव आ सकता है, नेट इंटरेस्ट में थोड़ी गिरावट हो सकती है। Analyst said business momentum continue to remain weak a loan growth but deposit mobilization continue to show strong momentum. तो कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो इसमें, आ, जो लोन ग्रोथ है वो यहाँ पर इसे वीक बना सकती है रिजल्ट्स को, बट कहीं ना कहीं यहाँ पर yes bank द्वारा और कई सारे जो लोन्स को अगर देखा जाए तो बकाया करने के लिए, लोन को भरने के लिए, तो इनकी ओर से भी कई सारी यहाँ पर और जो एफर्ट्स हैं वो लगाए जा रहे हैं yes bank की ओर से। The private lender had as had its business update earlier this month suggests 26% jump in deposit on, uh, यहाँ पर हो सकता है कि यहाँ पर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो अप भी जा सकता है यहाँ पर 3.9 परसेंट और 26 परसेंट। तो यहाँ पर कई सारी चीज़ें हैं, कई सारे अनुमान लगाए जा रहे हैं yes bank में। बट अगर देखा जाए कल yes bank में क्या हुआ, यहाँ पर थोड़ा मार्केट तो नेगेटिव था, बट yes bank यहाँ पर हल्का पॉजिटिव नज़र आया है। 0.050 पैसे के आसपास यहाँ पर yes bank बढ़ा है 0.36 परसेंट के हिसाब से। वही गाइस अगर देखा जाए फाइव डेज़ के टाइम फ्रेम पर यहाँ पर हमें एक फॉल देखने को मिल रहा है। लगभग फॉल कितना है, ज़ीरो पॉइंट थर्टी और रुपीज़ पैसे का पैसे के आसपास का है और minus two point twelve percent के हिसाब से। और वन मंथ में अगर देखा जाए तो यहाँ पर अच्छा खासा बढ़ा है बीस पैसे के आसपास, बट छः महीने में तो एक रेंज में फंसा हुआ है। तो उस रेंज को डिस्कस करना इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर मार्केट कैप को देखें तो thirty four point thirty eight thousand crore का मार्केट कैप है। तो गाइस चार्ट को हम समझ लेते हैं क्या चार्ट है। तो गाइस चार्ट को अगर देखा जाए तो हमें yes bank में एक ब्रेकआउट मिला था, एक ब्रेकआउट मिला था इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट लेके स्टॉक ऊपर गया था और देखा जाए तो फिर उसके बाद ये सीधा इसने नीचे की ओर मोमेंटम स्टार्ट हो गया और इस पर्टिकुलर लेवल पे फिर से यहाँ पर अगर देखो तो एक सपोर्ट लिया, इस लेवल पे जहाँ पर सपोर्ट लिया था वहीं पे सपोर्ट लिया। तो मैं गाइस यहाँ पर फॉल क्यों आता है, तो गाइस अगर देखा जाए तो यहाँ पर yes bank में खरीदारी हुई, इस पर्टिकुलर लेवल पे ब्रेक हुआ, कई लोगों को अट्रैक्ट किया इस ब्रेकआउट ने, तो लोगों ने खरीदा, yes bank ऊपर गया, सीधा यहाँ पर आई हैवी सेलिंग, हैवी सेलिंग आई, फिर उसके बाद कंटिन्यू ये डाउन ट्रेंड में आते चले गया, फिर ऊपर जा रहा है। बट अभी अगर देखा जाए, अभी का अगर देखा जाए तो एक रेंज में फंसा हुआ है। गाइस अगर रिजल्ट्स पॉजिटिव आते हैं ना, पॉजिटिव आता है तो बिल्कुल यहाँ पर ऊपर जाएगा, अगर नेगेटिव आते हैं तो सीधा नीचे आएगा। बट एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो ये नीचे मैंने बनाई है एक ट्रेड लाइन, यहाँ पर अगर देखा जाए ये ट्रेड लाइन भी है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट। इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट लेके यहाँ पर आया, फिर यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है, तो हो सकता है यहाँ से एक जंप आ जाए। तो गाइस यहाँ पर कुछ भी हो सकता है yes bank में, देखना होगा यहाँ पर कि क्या मोमेंटम आते हैं इसके बाद। तो गाइस यहाँ पर अगर देखो yes bank में शेयर होल्डिंग पैटर्न है, तो यहाँ पर D I S F I S भी अपनी होल्डिंग धीरे धीरे यहाँ पर घटा रहे हैं। आ, देखा जाए तो एफ I S की होल्डिंग 8.17 परसेंट की है और डी I S की होल्डिंग है 45.56 परसेंट की। पब्लिक होल्डिंग भी 46.28 परसेंट के आसपास की दिख जाएंगी। वही अगर देखा जाए यहाँ पर इसके जो पिछले यहाँ पर जो क्वार्टर्स रहे हैं वहाँ पर आ, 2021 का भी अगर देखो तो बिल्कुल नेगेटिव है, ज़्यादा नहीं है, बट रिकवरी करने की कोशिश की थी यहाँ पर 2020 से 2021 में, बट नेगेटिव है कितना, तीन हज़ार चार सौ नब्बे करोड़। बट अगर देखा जाएगा इस तो यहाँ पर 2020 में काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव था, बट 2017 से 19 तक पॉजिटिव भी था।
रेवेन्यूज़ देखें तो रेवेन्यूज़ अपसाइड की ओर है और यहाँ पर कई लोगों को लगता है कि पॉजिटिव रिजल्ट्स आ सकता है, क्योंकि 95% जो लोग हैं गाइस वो बिल्कुल यहाँ पर बाय कॉल दे रहे हैं yes bank को लेकर, और 5% लोग हैं जो कह रहे हैं यहाँ पर होल्ड के लिए। तो ऐसी भी बातें हैं। और देखा जाए तो यहाँ पर इसके वॉल्यूम्स यहाँ पर अच्छे दिखाई दे रहे हैं। 8 करोड़ के अबव का यहाँ पर ट्रेड वैल्यू रहा है और 4 करोड़ का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और एस्टेड में 7 करोड़ का ट्रेड वैल्यू और 3 करोड़ का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और 1 वीक के एवरेज में 8 करोड़ का ट्रेड वैल्यू और 3 करोड़ का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। सो यहाँ पर अगर देखा जाए प्राइस परफॉर्मेंस माइनस में है। यहाँ पर अगर देखो minus two point fourteen percent minus में दिख जाएगा प्राइस परफॉर्मेंस यहाँ पर 1 वीक का। और 1 मंथ का अगर देखा जाए 5.77% यहाँ पर प्लस में है। और 3 मंथ्स का देखें तो माइनस में आ गया फिर से माइनस थ्री पॉइंट एटी फाइव परसेंट। और देखा जाए यहाँ पर प्लस में था ईयर ऑन हाफ का 0.36%। और गाइस वही अगर देखा जाए 1 ईयर का तो 20.29% यहाँ पर माइनस में है। और यहाँ पर अगर देखो 3 इयर्स का तो माइनस ninety two point eighty four percent है। यहाँ पर अगर देखे जाए रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल्स को तो फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल इसका तेरह रुपये से सत्तासी पैसे का था, सेकेंड रेजिस्टेंस लेवल तेरह रुपये अट्ठानवे पैसे का और थर्ड रेजिस्टेंस लेवल है चौदह रुपये बारह पैसे का। सपोर्ट लेवल में तेरह रुपये बासठ पैसे का फर्स्ट सपोर्ट लेवल है, सेकंड सपोर्ट लेवल है तेरह रुपये अड़तालीस पैसे का और थर्ड सपोर्ट लेवल है तेरह रुपये सैंतीस पैसे का गाइस। तो और यहाँ पर अगर 52 वीक्स का हाई भी अगर देख ले तो सत्रह रुपये अस्सी पैसे के आसपास है और दस रुपये पचास पैसे के आसपास का लो है। वही अगर बड़े आगे तो यहाँ पर मार्केट कैप तो हमने देख लिया, बट कल क्या हुआ था तो तेरह रुपये पचासी पैसे पे स्टॉक ओपन हुआ था, हाई लगाया था तेरह रुपये पचासी पैसे का ही और सीधा नीचे आ गया और लगभग तेरह रुपये साठ पैसे का लो लगा दिया। सो गाइस यहाँ पर yes bank में देखा जाए तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि बढ़त हो, बट रिजल्ट्स पे डिपेंड करता है गाइस क्या होगा। तो आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.